Sympathetic और Parasympathetic ये वर्ड्स आप बहुत बार सुनेंगे किसी योगिक लेक्चर में या फिर स्पिरिचुअल लेक्चर्स में भी इनका बड़ा उच्चारण होता है। Sympathetic nervous system, parasympathetic nervous system, ये nervous system का ही पार्ट है। nervous system यानी वो सिस्टम जो हमारी body के सारे कार्य को कंट्रोल करती है। बहुत सी एक्टिविटीज हमारे body में होती है, इन सारी चीजों पर कंट्रोल हमारे nervous system का होता है। तो sympathetic nervous system वो होती है जो हमारी emergency situation में काम करती है, जब body को ऐसी रिएक्शन देनी हो ताकि उस डेंजर से वो बच पाए। और Parasympathetic जब body रिलैक्स है, काम है, तब उस समय Parasympathetic nervous system कार्य करती है। एक उदाहरण के साथ समझते हैं। अगर आप रास्ते से अंधेरे में अकेले जा रहे हैं, दूर दूर तक कोई नहीं है, कोई आपको वॉइस भी नहीं आ रहा है, आपको सिर्फ अपने पैरों की आवाज़ सुनाई दे रही है और अचानक से आपका पैर किसी सांप पर पड़ जाता है, तो आपकी जो रिएक्शन होती है, तुरंत रिएक्शन, गला सूखने लगता है, आंखें बड़े होने लगती है, सांस फूलने लगती है, या फिर आपकी धड़कन जो है, दिल की धड़कन वो बढ़ने लगती है और body एक अचानक से सडन रिएक्शन में आ जाती है, हाथ दूर जाने लगते हैं, पैर भागने लगते हैं। तो इस तरह से जो body की रिएक्शन होती है ये sympathetic nervous system कंट्रोल करती है। और Parasympathetic nervous system जब body रिलैक्स होती है, जैसे आपको फिर अगर समझ में आया वो सांप नहीं वो रस्सी है, तो फिर body काम डाउन हो जाती है, शांत हो जाती है। फिर सांस जो फूलने लगी थी वो शांत होने लगती है, हार्ट बीट्स फिर से शांत होने लगती है, हमारी body की जो स्केलेटल मसल्स है वो रिएक्ट करने लगी थी वो फिर से शांत होने लगती है, आंखें हमारी छोटी होने लगती है जो बड़ी हो चुकी थी। तो इस तरह से body जब रिलैक्स कंडीशन में होती है तब हमारी Parasympathetic nervous system काम करती है। और जब body बहुत ही एक्टिवेटेड होती है, मतलब किसी स्टिमुलेशन के अगेंस्ट या फिर किसी emergency situation में काम करना है, तो उस समय उस डेंजर से बचने के लिए हमारी sympathetic nervous system काम करती है। मैं Ram Mahalle, author of Anatomy book for yogi, आपके समय के लिए हमेशा की तरह बहुत बहुत धन्यवाद।